जानते हैं इस देश में सबसे पुराना जगा क्या रेल है परकार आई है उसने बजट को ही खतम कर दिया तहीं लोगों को कोई सेंस है जी कि मृतक लोगों को देखे हम को इतनी तकलीफ ही और वहां से जह हम आए हमने रास्ते में भी कहा और स्रधे अचल जी को प्रधानमंत् करते हैं यह ठीक नहीं है तो उन्हों ने उसको एक्षेप्ट नहीं किया कि अधाना अधाना में आपने देखा तीन सो लोग मर गए एक हजार लोग खायल हुए तो जो कहते हैं रेलवे का तो जो हम स्रध्य अचल विहारी बाजबेजी की सरकार में थे रेल मंत्री आउस सम हम नहीं करेंगे तो उन्होंने का कि नहीं नहीं इसकाम को करिए और जब यूपी में यहीं पर हो गया था बहुत ज्यादा वेस्ट बेंगॉल में बहुत पड़े पैमाने पर आप समझ लिए 1999 में जब हम थे आए तो वह हम ते रेल मंत्री ही और वह एक्सिडेंट वहां हो देखे और जब लोगों के मृतक लोगों को देखे हम इतनी तकलीफ वी और वहां से जह हम आए हमने रास्ते में भी कहा और अचल जी को प्रधान मंत्री जी को हमने कहा कि भाई हम व्रियाइं करते हैं यह ठीक नहीं है तो उन्होंने उसको एक्सेप्ट नहीं किया लेकिन बात में हम फिर गए और हमने कहा कि सर मेरे इस्तीफे को दुबारा हमने दिया स्वीकार किया जाए नहीं तो हमको बहुत तकलीफ है इतनी बड़ी दुर गटना गटी है यह हमको अच्छा नहीं लग रहा है अतुरत चुनाओ वगरा भी होने वाला है तो हमको जाएंगे हम हमको छोड़ दिए तो वह फिर हमको स्वीकार कर लिये और हमने वह रिजाइन किया बात में तो और भी हुआ फिर युच के बाद DAY किये तो हमने उसी समय रेलिवे के लिए यह टै किया कि सर अगर हमको दुबारा बना रहे हैं बात में हम आये उसके डिड़ महीना के पाद तो जो तै किया गया कि जो जो चीज सब रेलवे के बारे में जो हुआ उसको स्विकार किया गया और वही काम जो प्रारम हुआ उसके चलते रेलवे के स्थिति बहतर हुई और उसके बाद तो नहीं सरकार भी आई तुम लोगों नहीं इस काम को किया तो हुआ है लेकिन अब ये कैसे एक्सिडेंट हो गया है इसको तो देखना चाहिए न और पहले आप जानते हैं रेल का जो डिपार्टमेंट होता था उसका बजट पेस होता था लग से आप जानते हैं न असारे ल लोगों को जितने MP और इसके हो रहत होते थे लोग सभारास्वा सब की बात सुनते थे और उनके इलाके में छे महीने में एक काम जरूर करवाते थे तो इसलिए सब लोग होता था सब लोगों की बात थी और आब बाद में सोच लीजिए उसका आज़ाद बजट पेस होता जब बजट पेस होता था सबसे पहले तो इतना ज्यादा आकर्सित आप जानते हैं जो हमरेल मंत्री थे पूरी रात चलती रहती थी हाव साथ बज़े सुबह जाकर के बंद होता थी और अगले दिन का समझ लीजिए हम लोग करते रहते लेकिन अब नई सरकार आई है उसने बजट को ही खतम कर दिया तहीं लोग को कोई सेंस है जी आज जो है प्रधान मंत्री उनको सोचना चाहिए न कि उनके राज में कितना विकास के लिए गए और कितना काम किया इन सब चीजों को तो यादे नहीं रखेंगे तो छोड़िये न हमको उन सब की बात नहीं है लेक बाद में सब चीज को कितना संभला अब अभी हो रहा है अच्छा नहीं लग रहा है हम तो कुछ कहते नहीं है हम दो पर दुख प्रकट किया हमने तो कुछ नहीं कहा लेकिन अब आज आप पूछ रहे था आपको कह रहे है यानि रेलवे का जो वुता था अगर इसी को फिर इस जगह हर बार सदन में बात्थी चुर्ट कितने लोग सदसे थे मफी और जोनों दोनों जगह के कितना लोगों के बीच में सारी बातों को रखी जाथी कर तो आजकल तो ऐसा कर दिया है कि अभू तो बिल्कूल अलग होगी हम नहीं जानते देखे यह यह हम किसी के बारे में कुछ कहने बाले नहीं यह तो हम अपनी बात पता दिये आपको हमको तो आदर नियां प्रधान मंत्री जी चाह रहे थे कि नहीं लेकिन फिर भी जब हमने कहा तो जब हम उनको एक दम एक बार रिजेक्ट कर दिये दुबारा जब हम जा करके हाथ जोड़ करके हम चर्ण सपर्च करते हुए कहते रहे कि हमको छोड़ दिया जाया बगतंदा ह हुआ तो बातला कि हम किसी को क्यों कहेंगे आप करिये नहीं करिये लेकिन हम कह रहे हैं किया रेलिवे का जो बजट पेस होता था वो तो उस तरह का प्रापधान नहीं नहीं होता है जी नहीं तो एक एक चीज़ बात तो सब को मालूम होता और आप जानते हैं इस देश में सबसे पुराना जगा क्या हरेल है और सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या है लोगों के सुभधा किस से है उसी पड़ना चलते हैं लोग तो यह तो बहुत आवस्यक चीज है लेकिन उसको छोड़ करके और लोग अपने ढंग से वाजकल काम पर चार पर सार करें